Hello everyone, I am Naveen Kumar और यहाँ पर एक कंपनी है जो कि टायर मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है और ये स्टॉक मार्केट से पैसे उठाने का ट्राई कर रही है। सो, इसी वीडियो के थ्रू हम लोग कंपनी की बेसिक डिटेल्स के आईपीओ से रिलेटेड बात करने वाले हैं और साथ में कंपनी के इन डेप्थ जाके कंपनी के अंदर में आज के दिन पैसा सही है लगाना या नहीं है उसके बारे में थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे based on this limited review. So basic details की अगर बात करते हैं आईपीओ से रिलेटेड तो यहाँ पे पाँच दिसंबर से नौ दिसंबर के बीच में कंपनी का आईपीओ खोलने वाला है। नाइन्टी फाइव का कट ऑफ प्राइस कंपनी ने सेट किया है और यहाँ पे बारह सौ का लोट साइज़ है। तो ये जो टायर लेके आने वाली जो कंपनी है इसका नाम जैसे हम लोग जानते हैं कि एमरल्ड टायर्स इसका नाम है और मैन्युफैक्चरर ये है आज के दिन, और साथ में ही बहुत सारे देशों के अंदर में इसका नाम फैला हुआ है। अगर यहाँ पर देखते हैं तो आईपीओ के थ्रू इसको 49 करोड़ रुपीस की ज़रूरत है, जिसमें से 47 करोड़ रुपीस ही कंपनी के पास में जाने, कंपनी के पास में जाने वाले हैं। बाकी एक करोड़ एटी नाइन लाख रुपीज़ जो है कंपनी के यहाँ पर प्रमोटर्स वगैरह लोग यहाँ पर शेयर्स बेच रहे हैं, जो इनिशियल शेयर होल्डर्स हैं वो भी बेच रहे हैं। अब यहाँ पे एक लाख चौदह हज़ार रुपये की आपको मिनिमम इस आईपीओ के थ्रू पैसे लगाने पड़ेंगे एटलीस्ट। इसके अंदर अगर आपको फाइल लगानी है आईपीओ के अंदर में। सिक्सटी सेवन परसेंट जो है प्रमोटर्स के पास में आईपीओ से पहले शेयर होल्डिंग थी, आईपीओ के बाद में फोर्टी नाइन परसेंट के आसपास में रह जाने वाली है एज पर आवर कैलकुलेशन। कंपनी किस तरीके से काम करती है, जैसे हम लोग जानते हैं टायर मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है, तो ये बनाने का, सप्लाइंग का इनके पास में, मतलब ये पूरा मैन्युफैक्चरिंग हब है इनके पास में। डिफरेंट टाइप्स के टायर्स ये आज के दिन बनाती है। कंपनी का जो ब्रांड नेम है जेट्स ग्रेक्स्टर, एंड यहाँ पर कंपनी रिम भी बनाती है, टायर्स बनाती है, रिम भी बनाती है। मोस्ट ऑफ द जो कंपनी का रेवेन्यू आता है, सेल होती है, वो इंडिया के बाहर से होती है, इंडिया के कम से, इंडिया के अंदर से भी होती है, बट इंडिया के बाहर से ज़्यादा सेल आती है। आज के दिन अगर बेसिक रीज़न की अगर बात करते हैं क्यों पैसे उठाने हैं, तो कंपनी बोले कि हमें कैपिटल एक्सपेंडिचर करना है, दैट मीन्स कि कंपनी को अपना, अपने आप को बढ़ाना है, इंक्रीज करना है, साइज को बढ़ाना है। कंपनी अपनी जो पूरी वैल्यू लगा रही है दैट इज़ 185 करोड़ रुपीस। और यहाँ पर अगर हम लोग कब कंपनी बनी थी, शुरुआत कब हुई थी, तो 2002 में इस कंपनी की शुरुआत हो गई थी। तो अच्छी खासी वैल्यू लगा रही है साइज़ के हिसाब से कंपनी, मतलब इतनी कुछ खास साइज़ है भी नहीं कंपनी, ठीक है, राइट, ठीक ठाक पैसे कंपनी उठा ले रही है। स्टील कंपनी की अगर ये वैल्यूएशन 185 करोड़ रुपीज़ के ऊपर में भी जो प्रमोटर्स हैं वो अच्छा खासा स्टेक अपना लूज कर रहे हैं, दैट्स अगेन थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है। अब थोड़ा सा आरएसपी को रीड करने की कोशिश करते हैं यहाँ पर, तो लेट्स प्रोसीड विद दिस. सबसे पहले अगर कंपनी की हिस्ट्री को जाने दें तो यहाँ पे हम लोग जाने 2002 के अंदर में कंपनी का स्टार्टिंग हुआ था, जो कि इसका उसके बाद में इन्होंने अपना टायर का मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट किया। शुरुआत में इसका जो कंपनी का नाम था वो था Emerald Resilient Tyres Manufacturers Private Limited, और लास्ट में भी 2024 में आते आते कंपनी का जो नाम है वो शॉर्ट कर दिया गया है, जो कि अब कितने क्या बचा है, Emerald Tyre Manufacturers, that's all.
अब एक बार देख लेते हैं कंपनी जो वन सेकेंड, अब कंपनी के जो मेन करता धरता है उनका नाम है चंद्रशेखरन तिरुपति वेंकटचलम। माफ़ करना अगर नाम में कहीं मेरे बोलने में गड़बड़ हुई है तो। नेक्स्ट अगर देख कंपनी के जो आज के दिन दो सब्सिडरीज हैं कंपनी के पास में, एक है जिसका नाम है एमरल्ड टायर्स यूरोप बीवी और दूसरी कंपनी का नाम है Emerald Middle East S Z E. ये दो कंपनी सब्सिडरी है, दोनों के अंदर में ही कंपनी की हंड्रेड परसेंट ओनरशिप है और कोई बाकी कुछ सब्सिडरी कंपनी के पास में नहीं है। सब्सिडरी होती है कंपनी की एक दूसरी छोटी कंपनी। कंपनी के पास में जो प्रोसीड्स आने वाले मतलब आईपीओ से जो पैसे उठा रही है उसमें से 36 करोड़ रुपीस जो है कंपनी कैपिटल एक्सपेंडिचर में खर्च करने खर्च करने वाली है। दैट मीन्स कि अपनी साइज़ को इंक्रीज करने वाली है। अब ये जितना भी रेवोल्यूशन मार्केट में आ रहा है तो ये इंजन बेसिस के ऊपर में आ रहा है, फ्यूल बेसिस के ऊपर में आ रहा है, टायर्स की डिमांड तो बनी ही रहेगी, तो इसमें कोई दिक्कत फ्यूचर में आती हुई दिख नहीं रही है टायर वाले सेक्टर के अंदर में। आज के दिन कंपनी के ऊपर देखते हैं तो इन टैक्स से रिलेटेड केसेस यहाँ पर सात देखने को मिल रहे हैं, मतलब टैक्स से रिलेटेड केसेस हैं, बाकी क्रिमिनल मैटर्स के अंदर में कंपनी पे कोई केस नहीं है। बट यहाँ पर क्रिमिनल मैटर्स के अंदर में कंपनी के प्रमोटर पे ज़रूर एक केस देखने को मिल रहा है। अगर कंपनी के हम लोग एम्प्लॉयज़ की बात करते हैं तो 277 एम्प्लॉयज़ आज के दिन कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे काम कर रहे हैं और 243 एम्प्लॉयज़ कंपनी का परमानेंट बेसिस पे काम कर रहे हैं। I think I have forgot to you know I take notes as well and screenshot भी लेता हूँ। सो आई थिंक ये स्क्रीनशॉट गड़बड़ आ गया, एक ही स्क्रीनशॉट दो बार आ गया। सो 243 परमानेंट एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं इसमें और 277 जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं। आज के दिन अगर कंपनी के पास में दो फैक्ट्रीज़ हैं, अगर उनकी बात करते हैं तो यहाँ पर दोनों ही फैक्ट्रियों से कंपनी की कैपेसिटी जो यूटिलाइजेशन हो रहा है, अलग अलग चीज़ें जो कंपनी बनाती है, टायर्स भी बनाती है, रिम भी बनाती है एंड ऑल, तो उनके थ्रू कंपनी की जो है आज के दिन जो रिजिलियंट टायर्स हैं, रिजिलियंट टायर्स कौन से वाले होते हैं इनकी अगर बात कर लेते हैं एक बार पहले, ताकि अपने को चीज़ समझ में आए। ये होते हैं रिजिलियंट टायर्स जो अपने हैवी ड्यूटी टायर्स होते हैं, ये नॉर्मल टायर्स होते हैं, राइट, जो अपने गाड़ियों में चलते हैं। ये प्रेस ऑन बैंड टायर्स होते हैं जिनमें ट्यूब्स इनबिल्ट होती है और ये रिम होती है। बाकी मैं इतना ज्ञाता नहीं हूँ टायर फील्ड का, बट स्टिल जितना मैं पिक्चर से समझ पा रहा हूँ उतना मैं आपको बता पा रहा हूँ। मैं गलत भी हो सकता हूँ टायर मामले में, राइट। सो इस चीज़ का थोड़ा सा संज्ञान रखें। नेक्स्ट अगर देखते हैं तो कंपनी का रेजिलेंट वाले जो टायर है और ये जो ये न्यूमेटिक टायर्स हैं, इन दोनों के थ्रू कंपनी का मोस्ट ऑफ द रेवेन्यू आता है। और ये दोनों सेगमेंट का ही, जैसे न्यूमेटिक टायर से इसका बहुत अच्छा खासा रेवेन्यू आता है कंपनी का, तो ये 103% की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी पे चल रही है। दैट मीन्स कंपनी को कैपिटल एक्सपेंडिचर करना सही बन रहा है। और यहाँ पे रेजिलेंट टायर्स वाला ही ये वाले भी अच्छी खासी कैपेसिटी पे चल रहा है। व्हील रिम्स वाला भी 78% कैपेसिटी पे चल रहा है। That means company is doing great job, ठीक काम कर रही है।
कंपनी की जो आज के दिन सेल हो रही है वो इतनी जगहों पे हो रही है। मोस्टली कंपनी के सेल सेंटर्स जो हैं बेल्जियम, दुबई और इंडिया के अंदर में बने हुए हैं। अगर आज के दिन देखते हैं तो कंपनी का जो कवरेज एरिया है वो मतलब सॉरी जो ऑर्डर्स जो मिलते हैं, जो ऑर्डर बुक होती है, तो ऑर्डर बुक कंपनी के जो ये चैनल्स बने हुए हैं, चैनल्स के थ्रू पर मंथ का जो नेक्स्ट मंथ का जो ऑर्डर है वो ट्वेंटी फिफ्थ तक आ जाता है कि हमें अगले चैनल अगले जो महीने उसमें कितने टायर्स की ज़रूरत है, किस टाइप के टायर्स की ज़रूरत है, किस साइज़ में ज़रूरत है। एवरीथिंग इज सेड और टोल्ड और कन्वीड इन एडवांस। नेक्स्ट कंपनी के यहाँ पे जो टायर्स होते हैं, जैसे हमने बात किया था कि न्यूमेटिक जो टायर्स होते हैं उनके थ्रू कंपनी की अच्छी खासी सेल आती है। इसी के साथ में अगर हम लोग देखें सॉलिड टायर्स जो कि हमने देखे थे, क्योंकि यहाँ पे हमने अच्छे खासे टायर्स देखे हैं, एक तो सॉलिड रिजिलियंट टायर्स, तो इनकी अच्छी खासी डिमांड आती है, कंपनी का रेवेन्यू आ रहा है। दूसरा प्रेस ऑन बैंड जो तो वो ट्यूबलेस टायर्स होते हैं थोड़े से, जिनका दल उसके अंदर में टायर में दिया होता है, आ, उसके कंपनी की ठीक ठाक वहाँ से भी सेल आ जा रही है, बट मेनली इन दो से आती है। नेक्स्ट कंपनी के आज के दिन जो वन सेकेंड, ये कंपनी की जो फैक्ट्री है उसकी कुछ फ़ोटोज़ आपके सामने देखने को मिल रही हैं। टायर मैन्युफैक्चरिंग मशीन, ये रिसर्च फैसिलिटी और ये इनकी खुद की फैसिलिटी। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं I think again I have forgot to take the screenshot. Company का मोस्ट ऑफ द जो रेवेन्यू आता है वो एक्सपोर्ट से आता है। इंडिया में भी सेल होता है बट एक्सपोर्ट के मुकाबले आई थिंक ट्वेंटी परसेंट ही इंडिया में बिकता है, बाकी माल बाहर जाता है। दैट्स अगेन कंपनी मतलब डॉलर्स में कमा रही है और रुपीज़ में खर्च कर रही है, दैट्स नाइस। अब एक बार कंपनी के आर एच पी के उधर हम लोग बैलेंस शीट के ऊपर नज़र अगर हम लोग डालते हैं तो कंपनी में एक सौ इक्यासी करोड़ रुपए लगे हुए हैं, जिसमें से अगर बात करते हैं तो इन्वेस्टर्स का जो पैसा लगा हुआ है दैट इज़ अराउंड कितना मान के चलोगे, सिक्सटी करोड़, लगभग सिक्सटी करोड़ के आसपास में लगा हुआ है। बाकी जितना ही पैसा है कंपनी में एक सौ इक्यासी करोड़ में से वो सारा उधारी का है, ठीक है। और उधारी के अंदर में भी मोस्टली इसीलिए कंपनी को अच्छा खासा पैसा as a finance cost, interest cost देना पड़ रहा है। और इसके पीछे जो मेन रीज़न जो आ रहा है वो ये है कि कंपनी का ट्रेड रिसीवेबल वाला जो सेगमेंट है वो बहुत ज़्यादा है। अगर ये कम कर पाए कंपनी किसी तरीके से तो कंपनी के डिमांड बढ़ती जा रही है, रेवेन्यू बढ़ रहा है, रेवेन्यू बढ़ रहा है तो इन्वेंट्री बढ़ रही है, इन्वेंट्री बढ़ रही है तो कंपनी को वो इन्वेंट्री मेंटेन करने के लिए लोन पे पैसा उठाना पड़ रहा है, बिकॉज जो माल बिका उसका पैसा नहीं आ रहा है। तो ये सेगमेंट को कंपनी को ये वाला जो पोर्शन है इसको ठीक करना पड़ेगा ताकि कंपनी की बैलेंस शीट ठीक ठाक बनी रहे। कंपनी के अगर हम लोग पैसे की अगर बात करते हैं, ये वन एटी वन करोड़ में से कितना मैक्सिमम पैसा कहाँ लगा हुआ है, तो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में पचास करोड़ रुपए लगे हुए हैं, बाकी कि जो इनटेंजिबल जो sorry capital work in progress तो कि मशीनरी के अंदर में जो नई मशीनरी कंपनी लगा रही है उसके अंदर में आठ करोड़ रुपए और लग चुके हैं और आईपीओ से उठा के पैसे भी कंपनी इसी चीज़ में लगाने वाली है। तो अभी के हिसाब से यहाँ पर मोस्टली कंपनी का जो पैसा लगा हुआ है वो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में लगा हुआ है। साथ में इन्वेंट्री में अच्छा खासा पैसा लगा हुआ और ट्रेड रिसीवेबल में भी पैसा अटका हुआ है, बाकी बैंक बैलेंस बचा हुआ है। So balance sheet is kind of जिस हिसाब से बिजनेस है उस हिसाब से ठीक लग रही है। साथ में अगर हम लोग रेवेन्यू की बात करते हैं तो कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीजिंग ऑर्डर में हर साल बढ़ता ही जा रहा है। इस साल ये पाँच महीने का डेटा है, उसके सॉरी चार महीने का डेटा है, उसके अकॉर्डिंग कंपनी जो छः सत्ती अट्ठारह तो लगभग पिछले साल के मुकाबले इस साल जो रेवेन्यू ज़्यादा जनरेट कर लेगी। नेट प्रॉफिट्स की अगर बात करते हैं तो बारह करोड़, तो नेट प्रॉफिट्स भी कंपनी पिछले साल के मुकाबले इस साल ज़्यादा निकाल लेगी, ऐसी प्रोजेक्शन वाइज जो है उम्मीद है अगर हम लोग डेटा को प्रोजेक्ट करते हैं फ्यूचर के अंदर में। तो अब थोड़ा सा कैश फ्लो के ऊपर नजर डालते हैं तो कैश फ्लो कंपनी का जो ऑपरेटिंग एक्टिविटी है उससे ठीक ठाक अच्छा चल रहा है और that too in the positive sense अच्छा चल रहा है। कई बार क्या होता है नेगेटिव सेंस में अच्छा चल रहा होता है, बट यहाँ पे पॉजिटिव सेंस में कैश फ्लो अच्छा चल रहा है, that means company is doing fine, right. S M E segment में कई बार ऐसी कंपनियां भी आ जाती हैं जिनको ऊपर बहुत ज़्यादा शक होता है, बट इसके ऊपर में अभी तक ऐसा कोई नज़र संदेह वाली नज़र से हमें नहीं देख पाए हैं इसको अभी तक, राइट। अब एक बार थोड़ा सा पी और पी बी रेशियो निकाल लेते हैं, उसके बाद में हम कंपेयर करके देखेंगे ऑलरेडी जो लिस्टेड कंपनी है उनके स्टॉक को मार्केट ने क्या वैल्यू दे रखी है, तो इस कंपनी को क्या वैल्यू मिल सकती है उसकी हम उम्मीद करने की कोशिश करेंगे। बारह का कट जो है नेट प्रॉफिट कंपनी ने पिछले साल कमाया है, वैल्यू जो खुद की लगाई है that is around 185 crore rupees, that means कि 15 का पी रेशियो निकल के आता है, लगभग 15 का निकल के आता है। बाकी एग्जैक्ट तो आप खुद कैलकुलेट कर सकते हैं। इसका जो है अपोलो टायर्स का वो 21 का है, इसका 13 का है और इसका एमआरएफ का 27 का है। तो इस कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग बन के आता है कि कंपनी जो जेके एंड टायर्स वाली है ये ज़्यादा अच्छी वैल्यूएशन के ऊपर में अवेलेबल है। इसकी भी साइज़ कुछ ज़्यादा बड़ी नहीं है, बट स्टिल ये स्मॉल सेगमेंट की, मतलब सिर्फ एक सौ पचासी करोड़ रुपए की कंपनी है। साथ में अगर हम लोग इसकी प्रॉपर्टीज़ के ऊपर में ध्यान देते हैं, जो कि इसके पास में प्रॉपर्टीज़ हैं, तो सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ जो आज के दिन है वो लीज पर है, ध्यान रखना। सो लीज पर है, वो भी निन्यानवे साल की लीज पर है। That is again a positive thing कि कंपनी के पास में एक लंबे टाइम के लिए प्रॉपर्टीज़ रहने वाली है। I think again I have forgot to take the screenshot of properties as well, but I have taken the notes so I can speak for that. So दो फैक्ट्रीज हैं इनके पास में, दोनों लीज पर हैं, वो भी 99 के लीज ईयर्स के लीज के ऊपर में है और उनका अच्छा खासा इनको डेवलपमेंट चार्जेस देना पड़ता है। नेक्स्ट अब देख लेते हैं कि अगेन हम लोग, आप लोग ये आर एच पी के अंदर में जो भी मैं बातें बोल रहा हूँ उनको एक बार क्रॉस चेक कर सकते हैं डेफिनेटली, बाकी इसमें मैंने नोट डाउन किया हुआ है।
नेक्स्ट अब देख लेते हैं एक बार को कंपनी का पीबी रेशियो। तो नेटवर्थ के हिसाब से जो कंपनी की वैल्यू निकल के आ रही है जो कि 58 करोड़ रुपीस आज की नेटवर्थ है और 49 उठा लेगी, जिसमें से 47 कंपनी के पास में जाने वाले हैं, तो लगभग 50 मान लेते हैं, तो लगभग एक सौ दस, सॉरी सौ करोड़ रुपए के आसपास में वैल्यू मान लेते हैं, बाकी खर्चा वर्चा निकालने के बाद में तो 100 करोड़ की कंपनी की वैल्यू बन जाएगी, जिसके हिसाब से पीबी रेशियो निकल के आता है 1.8, जिसको अगर कंपेयर करके देखते हैं तो two point six, two, sorry, two point two, two point two, two point और three point one zero one. So देखा जाए तो कंपेरेटिवली कंपनी ने पीबी रेशियो के हिसाब से भी कंपनी में वैल्यू है, पी रेशियो के हिसाब से भी, भी वैल्यू है। बाकी कंपनी ने एक जेके टायर के साथ में अगर कंपेयर करके देखते हैं तो कंपनी में कुछ खास इतनी ज़्यादा भी वैल्यू है नहीं जितनी हम लोग मार्केट ने दूसरी कंपनियों को वैल्यू दे रखी है। अब एक चीज़ को एक बार हम लोग और कंपेयर करके देखते हैं कि जेके टायर का भी रेवेन्यू बढ़ रहा है, जिसकी वजह से क्या पता ऐसा कुछ हो कि उस कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है, इसका भी बढ़ रहा हो और फिर भी मार्केट ने वैल्यू ना दे रखी हो। यहाँ पे इसका भी रेवेन्यू अच्छा खासा बढ़ रहा है, स्टिल इसको मार्केट ने वैल्यू नहीं दे रखी है। दैट मीन्स जो आईपीओ लेके आई है कंपनी उसने अपनी वैल्यू ठीक ठाक लेवल पे लगाई। बट इसके पास में एक पॉजिटिव चीज़ ये है कि बहुत छोटी कंपनी है, अच्छा कर रही है, फ्यूचर में अच्छा और कर सकती है। तो छोटा पौधा बड़ा जल्दी होता है, ज़्यादा ग्रोथ दिखाता है, बड़ा एक पेड़ बन चुका होता है वो ग्रोथ कम दिखाता है। तो ये इसके पास में एक पॉजिटिव चीज़ मिलती है इस कंपनी के साथ में, एमराल्ड के साथ में। सो आई होप कि अगर आपको लगानी है इस फील्ड के अंदर में पैसे तो आप दोनों कंपनियों में लगा सकते हैं, इसमें और जेके टायर वाले में है, तो एक बड़ी हो गई एक छोटी हो गई, दोनों के हिसाब से समावेश बना के चल सकते हैं। बाकी आईपीओ के अंदर में पैसा लगाना है कि नहीं, कंपनी मुझे ठीक लग रही है, लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा कर सकती है, शॉर्ट टर्म में उम्मीद अच्छा करने की कम है। बाकी ये जो पर्टिकुलर जो सेक्टर है, पूरा का पूरा सेक्टर, ये काफ़ी टाइम से चला नहीं है। जैसे यहाँ पर लोग देख पा रहे हैं प्राइस का अगर ध्यान से देखते हैं तो ये फरवरी 2024 के बाद में नीचे ही आता जा रहा है। तो अगर ये पूरा मार्केट चलता है जो कि थोड़ी सी थोड़ा और नीचे आके बाद में ऊपर उठने की उम्मीद है, तो इसके साथ में ये कंपनी भी ऊपर उठ सकती है। सो शॉर्ट टर्म में, शॉर्ट टर्म का मतलब है कि अगले 6-7 महीनों के अंदर में भी ये कंपनी का स्टॉक जो है ऊपर जा सकता है। बाकी लॉन्ग टर्म में तो ऊपर जा ही सकता है, ऐसी उम्मीदें नज़र आ रही हैं। ये मेरा फाइनल व्यू बन रहा है। आईपीओ में अप्लाई करने के लिए आपको gmp देखनी पड़ेगी अगेन, इसकी भी gmp अगर 50% से ऊपर चलती है, इसका मतलब इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाके फिर पटका जा सकता है। सो, अगर आपको gmp अच्छी खासी मिलती है यहाँ पर मोर देन 50% तो लिस्टिंग गेन्स के दिन ही बेच दें तो ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा। That's all from my side. Finally see you tomorrow.